नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, तेरा मसरूफ रहने का अंदाज तुझे तन्हा ना कर दे गालिब। तेरा मसरूफ रहने का अंदाज तुझे तन्हा ना कर दे गालिब, क्योंकि रिश्ते फुर्सत के नहीं तवज्जो के मोहताज होते हैं। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। आज प्यारे बच्चों हम है ना महत्वपूर्ण संविधान संशोधन पढ़ेंगे। पॉलिटी की मैं कहूँगा ये बैकबोन टॉपिक है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। सभी बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और हर बच्चा कमेंट करके बताना इस वीडियो के बाद आप में कितनी इंप्रूवमेंट आई। तो प्यारे बच्चों बिना कोई टाइम जाया करे किस एग्जाम के लिए सीईटी या कोई भी एग्जाम दे देना जिसमें पॉलिटिकल साइंस आएगी, रेलवे एसएससी किसी का भी, उसके लिए ये टॉपिक महत्वपूर्ण है। जय मां सरस्वती का नाम लेके आज के टॉपिक की शुरुआत करते हैं। इधर प्यारे बच्चों मैंने महत्वपूर्ण अनुच्छेद लिखे हुए हैं, कब कौन सा हुआ, और इधर इनके बारे में इंपॉर्टेंट हम फैक्ट्स पढ़ेंगे। पहला महत्वपूर्ण अनुच्छेद उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। क्यों हुआ प्यारे बच्चों? इसमें ना नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। कौन सी जोड़ी गई थी? नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। गुरुजी एक क्वेश्चन ये पेपर में बनेगा कि संविधान संशोधन किस आर्टिकल के तहत होता है, तो संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत होता है। और संविधान संशोधन की प्रक्रिया हमने कहाँ से ली थी? अफ्रीका से ली थी। कहाँ से ली थी? और संविधान में संशोधन करना किसका दायित्व होता है प्यारे बच्चों? संसद है ना, वो संविधान में क्या करती है? संशोधन करती है। संसद किससे बनेगी? लोकसभा से, राज्यसभा से और राष्ट्रपति से मिलकर क्या बनती है? आपकी संसद बनती है। तो प्यारे बच्चों संसद तीन सौ अड़सठ के तहत इसमें क्या करेगी? संविधान संशोधन। नौवां इसलिए इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, इसमें नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और जो किससे संबंधित थी? भूमि सुधार से संबंधित थी। किससे संबंधित थी? भूमि सुधार से संबंधित थी। तो गुरुजी मूल संविधान में कितनी अनुसूची थी? आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान में कितनी है? बारह। तो चार तो ये प्यारे बच्चों अनुसूची वाले संविधान संशोधन आपको पढ़ने होंगे। नौवीं जोड़ी गई, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, वो सारे क्लास में याद हो जाएंगे। दूसरा संविधान संशोधन उन्नीस सौ बावन में हुआ, उसमें लोकसभा की सीटें बढ़ाकर कितनी कर दी गई थी? पाँच सौ कर दी गई थी। लोकसभा की सीटें बढ़ाकर कितनी कर दी गई थी? पाँच सौ कर दी गई। अभी प्यारे बच्चों लोकसभा की सीटें कितनी रहेगी? अभी वर्तमान में लोकसभा की सीटें आप पढ़ते हो पाँच सौ पैंतालीस अभी, लेकिन अधिकतम अलग है प्यारे बच्चों। लेकिन अभी वो अब बाद में कौन से संविधान संशोधन द्वारा की गई थी? इकतीसवें संविधान संशोधन द्वारा वो पाँच सौ पैंतालीस कर दी गई थी। यहाँ से आगामी एग्जाम में क्वेश्चन पक्का आएगा। उन्नीस सौ छप्पन में कौन सा संविधान संशोधन हुआ था? सातवां हुआ था। ये one of the most important है प्यारे बच्चों। इसमें ना हमें किसका वर्णन मिला?
चौदह राज्यों का और प्यारे बच्चों छह यूटी का क्या मिला था इस संविधान संशोधन के बाद वर्णन मिला, क्योंकि प्यारे बच्चों एक राज्य पुनर्गठन आयोग बना था उन्नीस सौ तिरपन में बना था और उसने रिपोर्ट उन्नीस सौ छप्पन में सौंपी थी। उसके बाद चौदह राज्य और छह यूटी का वर्णन मिला। अब राज्य बढ़ रहे थे ना, तो इसके लिए इसमें एक बात और कही गई कि दो राज्यों के लिए क्या हो सकता है, एक हाई कोर्ट हो सकता है। अब दो राज्यों के लिए क्या हो सकता है, एक हाई कोर्ट, जैसे हरियाणा पंजाब का चंडीगढ़ है, वो भी इसमें बात कही गई। उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ। पहले मानक भाषाएं कितनी होती थी, पहले मानक भाषा चौदह होती थी, तो इसमें पंद्रहवीं मानक भाषा भी अभी बाईस है, पंद्रहवीं जोड़ी गई थी। कौन सी जोड़ी गई थी, सिंधी जोड़ी गई थी। कौन सी जोड़ी गई थी, सिंधी जोड़ी गई। उन्नीस सौ तिहत्तर में प्यारे बच्चों इकसठवां संविधान संशोधन हुआ। इसमें लोकसभा की सीटें पाँच सौ पच्चीस से बढ़ाकर कितनी कर दी गई थी, पाँच सौ पैंतालीस कर दी गई। यहाँ पर पाँच सौ की गई, बाद में पाँच सौ पच्चीस, हर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन प्यारे बच्चों अभी पाँच सौ पैंतालीस है ना, तो इसलिए लिए इंपॉर्टेंट है कि किस संविधान संशोधन द्वारा की गई, उन्नीस सौ तिहत्तर में इकतीसवें द्वारा की गई। और उन्नीस सौ पिचहत्तर में छत्तीसवां संविधान संशोधन हुआ। इसके तहत है ना सिक्किम को क्या दिया गया था, पूर्ण राज्य का क्या दिया गया, सिक्किम को राज्य का क्या दिया गया दर्जा। प्यारे बच्चों छत्तीसवें के बाद छप्पनवा होगा ना उन्नीस सौ सत्तासी में, उसमें गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाएगा। गोवा को प्यारे बच्चों छत्तीस में बीस जोड़ो छप्पन, छप्पनवा उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ, तो छत्तीस द्वारा सिक्किम और छप्पन द्वारा गोवा को दिया गया। याद करना मुश्किल नहीं है, दोबारा बताता हूँ। उन्नीस सौ इक्यावन, इक्यावन में कौन सा संविधान संशोधन हुआ, पचास के बाद इक्यावन, इक्यावन में पहला हुआ, बावन में कौन सा हुआ दूसरा, इक्यावन में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई, बावन में लोकसभा की सीटें पाँच सौ कर दी गई। छप्पन वाला ये पेपर में आएगा पक्का। प्यारे बच्चों एक बार पूछा गया हरियाणा किस संविधान संशोधन के तहत बना, सबको पता था हरियाणा भारत का सत्रहवां राज्य बना, अठारहवें संविधान संशोधन के तहत बना, लेकिन अठारहवां नहीं था तो हमें सातवें के साथ जाना पड़ा, क्योंकि उस टाइम प्यारे बच्चों हरियाणा पंजाब का ही पार्ट था। कहा गया कि हरियाणा और पंजाब है ना, इनको दो भाषा के आधार पर ना इनको दो भागों में बांट दिया जाएगा, मतलब दो मतलब एरिया बना दिए जाएंगे, पंजाबी भाषा क्षेत्र और हिंदी भाषा क्षेत्र। पंजाबी भाषा क्षेत्र की पहली लैंग्वेज पंजाबी, दूसरी हिंदी होगी, हिंदी की पहली हिंदी, दूसरी पंजाबी होगी। तो उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां ये सिंधी जोड़ी गई थी प्यारे बच्चों। बाद में ना नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी जोड़ी गई, बाद में बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली जोड़ी गई, वो सारे संविधान संशोधन पढ़ाएंगे। उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां हुआ, उन्नीस सौ तिहत्तर में इकतीसवां, पाँच सौ पच्चीस से लोकसभा की सीट पैंतालीस की गई। उन्नीस सौ पिचहत्तर में छत्तीसवां हुआ, सिक्किम को पूर्ण राज्य का क्या दिया गया था, दर्जा दिया गया था। याद हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों, याद करना मुश्किल नहीं है, लेकिन ना आपको संयम बनाना क्या है, मुश्किल है प्यारे बच्चों। जय माँ सरस्वती का नाम लेके ये बयालीसवां संविधान संशोधन है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्यारे बच्चों इसे क्या कहा जाएगा, लघु संविधान कहा जाएगा। पहले आपको पता होना चाहिए ये बयालीसवां संविधान संशोधन उस टाइम हुआ जिस टाइम इंदिरा गांधी ने क्या लगा दिया था, आपात काल लगा दिया। इसमें ना पांच छह बातें याद रखनी है। एक तो इसमें ना क्या जोड़ा गया था प्यारे बच्चों, मौलिक मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। क्या जोड़ा गया था, मौलिक आपका प्यारे बच्चों मौलिक कर्तव्य है ना सबसे इंपॉर्टेंट है। मौलिक कर्तव्य सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया था। किसकी, सरदार स्वर्ण सिंह, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। और उस टाइम मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे, कितने थे, दस। अभी वर्तमान में कितने हैं मौलिक कर्तव्य, ग्यारहवां। ग्यारहवां भी बताऊंगा प्यारे बच्चों किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया। और इसमें ना एक जो लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल था ना, लोकसभा प्लस विधानसभा का कार्यकाल था ना, वो प्यारे बच्चों कितना कर दिया गया था, वो बढ़ाकर कितना कर दिया गया था, पांच वर्ष से बढ़ाकर कितना कर दिया गया, छह वर्ष कर दिया गया। कितना कर दिया गया, पांच वर्ष से बढ़ाकर उस कार्यकाल को कितना कर दिया गया था, छह वर्ष कर दिया गया। और प्यारे बच्चों इसमें ना कोरम को भी क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। कोरम बोलते हैं गणपूर्ति, जो टोटल का ना एक बटा दस अगर सदस्य मौजूद होंगे ना तो बैठक शुरू होगी। इसको भी क्या कर दिया गया था, इंदिरा गांधी ने समाप्त कर दिया था। और कह दिया प्यारे बच्चों कि राष्ट्रपति है ना वो मंत्रिमंडल की बात मानने के लिए क्या होगा, बाध्य होगा। यही प्यारे बच्चों वो संविधान संशोधन है जिसमें ना प्रधानमंत्री पहला बन गया और राष्ट्रपति है ना नाम मात्र का शासक बना दिया। ये सारा का सारा प्यारे बच्चों पूछा गया था एक एग्जाम में। इसमें ना कहते हैं समवर्ती सूची में भी पांच विषय विषय नए जोड़े गए थे। समवर्ती सूची में ना कितने विषय जोड़े गए थे, पांच नए जोड़े गए थे। शिक्षा है ना प्यारे बच्चों उसको भी ना मतलब समवर्ती सूची का पार्ट बना दिया गया, वन को बना दिया गया, वन्य जीव को बना दिया गया, माप तोल को बना दिया गया। तो इस समवर्ती सूची में पांच नए विषय जोड़े गए। प्यारे बच्चों तीन सूची होती है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची पर राज्य का कानून राज्य नहीं केंद्र बनाता है, राज्य सूची पर राज्य बनाएगा, समवर्ती सूची पर दोनों। तो ये शिक्षा है ना अभी समवर्ती सूची का क्या रहेगा, विषय रहेगा। ठीक है, तो प्यारे बच्चों बावनवां संविधान संशोधन है ना, उससे पहले चौवालीसवां पढ़ना है। और इस टाइम है ना कहते हैं इंदिरा गांधी की सरकार हार गई और सरकार किसकी बन गई, मोरारजी देसाई की क्या बन गई थी, सरकार बन गई। जो इंदिरा गांधी ने काम किए वो मोरारजी देसाई ने सारे है ना प्यारे बच्चों।
अलग कर दिए। इसमें ना दोबारा किसको लागू कर दिया गया, कोरम को क्या कर दिया गया, गणपूर्ति को दोबारा लागू कर दिया गया। लोकसभा और विधानसभा का कार्यकाल दोबारा कितना कर दिया गया, पांच वर्ष किया गया। और राष्ट्रपति है ना एक बार प्यारे बच्चों किसी भी फैसले को किसके लिए लौटा सकता है, पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। पहले उसको मानने के लिए क्या था, बाध्य था। और एक प्यारे बच्चों इसमें ना संपत्ति का अधिकार पहले मौलिक अधिकार होता था, संपत्ति के अधिकार को ना चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में क्या कर दिया गया प्यारे बच्चों, उसको ना कानूनी अधिकार बना दिया गया। किसके तहत, आर्टिकल तीन सौ ए के तहत इसे कानूनी अधिकार बना दिया गया। और यहाँ उन्नीस सौ छिहत्तर में प्यारे बच्चों प्रस्तावना में भी एक बार क्या हुआ था, बदलाव हुआ था। स्वतंत्रता समानता आप प्रस्तावना में भी प्यारे बच्चों शब्द क्या हुआ था, बदलाव हुआ था, एक बार बदलाव हुआ था। तो उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें द्वारा हुआ, चौवालीसवें द्वारा कोरम को लागू कर दिया गया। और एक है ना प्यारे बच्चों वो कह दिया गया कि अगर अभी है ना राष्ट्रपति शासन लगेगा ना, पहले कहा जाता है राष्ट्रपति शासन है ना, अब उसको सशस्त्र विद्रोह कर दिया। पहले आंतरिक अशांति के कारण था, अब आंतरिक अशांति का वर्ड को हटाकर इसको क्या कर दिया गया, अब राष्ट्रपति शासन लगेगा तो वो किसके कारण लगेगा, सशस्त्र विद्रोह के कारण राष्ट्रपति शासन लगेगा। ये पेपर में पूछा गया था प्यारे बच्चों, आगामी एग्जाम में भी आएगा। और ये कह दिया गया कि जो आपका है ना, अगर राष्ट्रपति शासन लगता है तो अनुच्छेद बीस और इक्कीस समाप्त नहीं होगा। ये इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल इक्कीस आप पढ़ते हो प्यारे बच्चों, बीस और इक्कीस ये कभी समाप्त नहीं होगा। बीस है जीवन जीने का अधिकार है, अगर कोई राष्ट्रपति शासन लग गया तो आपसे कोई जीवन जीने का तो अधिकार नहीं छीन सकता ना। तो ये प्यारे बच्चों मौलिक अधिकार कभी समाप्त नहीं होंगे। और बावनवा आपको पता है उन्नीस सौ पिचासी में ये इसके द्वारा दसवीं अनुसूची जोड़ी गई और दस से दस और ये दल बदल पर क्या लगाती है, रोक लगाती है, ये पूछा गया था। और प्यारे बच्चों छप्पनवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ सतासी में हुआ, इसको गोवा को ना क्या मिला था, पूर्ण राज्य का दर्जा मिला। मैंने बताया था छत्तीसवें द्वारा प्यारे बच्चों किसको पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था, तो उसमें पूर्ण राज्य का दर्जा किसको मिला था, सिक्किम। यहाँ पर किसको मिला था, गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला। तो प्यारे बच्चों ये संविधान संशोधन याद हो जाएंगे। बयालीसवां उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ, लघु संविधान था। चौवालीसवां उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ, ठीक है, ये याद कर लेना प्यारे बच्चों। चौवालीसवां और बयालीसवां ये दोनों एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। और इकसठवां का ये प्यारे बच्चों बावनवां उन्नीस सौ पिचासी में हुआ था और छप्पनवां उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे, इकसठवां उन्नीस सौ नवासी में हुआ। इसमें क्या किया गया, मतदान करने की एज है ना, मतदान करने की एज है ना वो इक्कीस वर्ष से घटाकर कितनी कर दी गई, अठारह वर्ष कर दी। मतदान करने की एज इक्कीस वर्ष से घटाकर कितनी कर दी गई, अठारह वर्ष कर दी गई। ये पेपर में पूछा जाता है किसके टाइम में हुआ था, राजीव गांधी के टाइम में यह संविधान क्या हुआ था, संशोधन हुआ था। उनहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था, उन्नीस सौ में। इसमें प्यारे बच्चों दिल्ली को ना एनसीआर का या राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया। एक बार पूछा गया एनसीआर प्लानिंग बोर्ड कब बना? ये उन्नीस सौ पिचासी में बना, लेकिन दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा कब दिया गया? उन उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में। इकहत्तरवां द्वारा प्यारे बच्चों तीन भाषा जोड़ी गई। नमक से याद कर सकते हो, नेपाली, नेपाली, मैं से मणिपुरी और कैसे क्या जोड़ी गई थी? कोकणी जोड़ी गई थी। क्या जोड़ी गई थी? कोकणी। और मैंने बताया था उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा क्या जोड़ी गई थी? सिंधी जोड़ी गई थी। इसमें ना नेपाली, मणिपुरी और कोकणी, ये प्यारे बच्चों दो भाषाएं जोड़ी गई, यानी अठारह हो गई। पहले सिंधी पंद्रहवीं थी, सोलहवीं, सत्रहवीं, अठारहवीं हो गई। तिहत्तरवां संविधान संशोधन सबसे ज्यादा पूछा जाता है। ये प्यारे बच्चों लागू उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ, लेकिन हुआ उन्नीस सौ बानवे में था। और प्यारे बच्चों ये किससे संबंधित था? पंचायती राज से संबंधित था। और ये पेपर में आएगा, पंचायती राज के पास कानून बनाने के लिए कितने विषय होंगे? उनतीस विषय होंगे। कितने होंगे? उनतीस। और चौहत्तरवां संविधान संशोधन प्यारे बच्चों शहरी स्वशासन से संबंधित था। नगर पालिका, नगर निगम से शहरी स्वशासन से संबंधित रहेगा। और इनके पास कानून बनाने के लिए कितने विषय होते हैं? अठारह विषय होते हैं, ये पूछा गया था। और चौरासीवां संविधान संशोधन प्यारे बच्चों आपसे पूछा जा सकता है कब हुआ? चौरासीवां संविधान संशोधन क्या हुआ था? दो हज़ार एक में। ये डायरेक्ट पूछा क्वेश्चन पूछा गया था। इसके तहत है ना जो विधानसभा है ना प्यारे बच्चों दो हज़ार छब्बीस तक है ना, उसमें क्या किया जाएगा? कोई बदलाव नहीं होगा। यानी प्रीसेमन आयोग ने कह दिया कि अगर अगर मैं बात करूं हरियाणा में विधानसभा की सीट नब्बे है तो नब्बे रहेगी, लोकसभा की सीट पाँच सौ पैंतालीस है तो पाँच सौ पैंतालीस रहेगी। किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया था? चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ये बातें बताई गई थी। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो, ये इंपॉर्टेंट है। इसके द्वारा ना प्यारे बच्चों एक है ना छह से लेकर चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा, ये 21 आर्टिकल किस में डाल दिया गया प्यारे बच्चों? 21 ए में डाल दिया गया कि 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों को लिए निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा। पहले है ना ये अनुच्छेद 45 में होता था, और 45 है ना ये किसका पार्ट था? नीति निर्देशक सिद्धांत का पार्ट था। और नीति निर्देशक सिद्धांत हमने कहाँ से लिए? आयरलैंड से लिए। और प्यारे बच्चों ये पैंतालीसवां खाली हो गया ना, तो कह दिया गया जीरो से छह वर्ष तक के बच्चों को लिए अनिवार्य शिक्षा, ये पैंतालीस में डाल दिया गया और ये मौलिक अधिकार बना दिया गया इसको। और एक ये भी कहा गया प्यारे बच्चों इसमें ना ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया। मौलिक ग्यारहवां कौन सा जोड़ा गया था? मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। इसके तहत कौन सा मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था? ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। तीन ही बातें याद रखना, इसको छह से चौदह वाले को मौलिक अधिकार बना दिया गया, इक्कीस ए के तहत बना दिया गया।
और इसमें कह दिया गया मतलब पैंतालीस, पहले ये पैंतालीस में था, पैंतालीस को नीति निर्देशक सिद्धांत में था, उसमें जीरो से छह वर्ष ऐड कर दिया और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य इक्यावन ए ये पूछा जाता है के तहत जोड़ा गया था। अब प्यारे बच्चों इक्यानवा संविधान संशोधन कब हुआ था? 2003 में। बानवा भी कब हुआ? 2003। ये इंपॉर्टेंट है। इक्यानवे एक एग्जाम में क्वेश्चन आया था प्यारे बच्चों, इसमें कह दिया गया कि जो या तो विधानसभा, जो निम्न सदन होता है ना, जैसे विधानसभा या लोकसभा, विधानसभा या लोकसभा में जो मंत्रिमंडल होगा ना, वो कितना होगा? मंत्रिमंडल है ना, वो सीटों का केवल कितना परसेंट होगा? पंद्रह परसेंट होगा। अब हरियाणा में नब्बे विधानसभा की सीट है तो साढ़े तेरह, यानी अधिकतम हरियाणा में कितने मंत्री बन सकते हैं? चौदह पहले, यहाँ तो कम मंत्री बनते थे या ज्यादा बनते थे, ऐसे याद कर सकते हो। बानवा संविधान संशोधन कब हुआ था? 2003 में हुआ था। ये बानवे संविधान संशोधन से भी क्वेश्चन पूछा गया, इसमें पेपर में ये पूछा गया था, इसमें ना चार भाषाएं जोड़ी गई थी। बी डी एम एस से याद कर सकते हो, बी से बोडो याद कर सकते हो, डी से डोगरी याद कर सकते हो, एम से बी डी एम, एम से मैथिली याद कर सकते हो, Maithili, B D M S, S से क्या याद कर सकते हो? एस से संथाली याद कर सकते हो। कितनी भाषाएं जोड़ी गई थी? चार, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली जोड़ी गई थी। ये चार भाषाएं जोड़ी गई थी। और सोवां संविधान दो हजार, ये देखो मैंने बताया था उन्नीस सौ सड़सठ में कौन सा हुआ था? इक्कीसवां सिंधी जोड़ी गई। और उन्नीस सौ प्यारे बच्चों इकहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ? उन्नीस सौ बानवे नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी जोड़ी गई। और इक्कीस और इकहत्तर का जोड़ बानवे, बानवा कब हुआ? दो हजार तीन में हुआ। बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली जोड़ी गई। ये सोलहवां संविधान संशोधन दो हज़ार पंद्रह में हुआ। ये बांग्लादेश को किससे संबंधित था? भूमि स्थानांतरण से संबंधित होता था। कहते हैं बांग्लादेश को हमने ना लगभग एक सौ एक, एक सौ ग्यारह गांव सौंपे थे और बांग्लादेश ने हमें इक्यावन गांव सौंपे थे। और बांग्लादेश है ना, इसका पुराना नाम पूर्वी पाकिस्तान होता था। ये पेपर में पूछा गया था। एक सौ ग्यारह गांव हमने बांग्लादेश को दिए और बांग्लादेश ने हमें कितने गांव दिए? इक्यावन गांव दिए। तो ये दो हज़ार पंद्रह में सोलहवां हुआ था, ये याद कर लेना। सोलहवां कब हुआ था? दो हज़ार पंद्रह में हुआ। एक सौ एकवां कब हुआ? दो हज़ार सोलह। ये पेपर में सबसे ज्यादा पूछा जाता है। ये प्यारे बच्चों जीएसटी से संबंधित है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। इसकी फुल फॉर्म भी पूछी गई थी, goods and service, goods and service tax, इसकी क्या रहेगी? फुल फॉर्म रहेगी। ये लागू कब हुआ? एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को लागू हुआ। और ये कैसा टैक्स है? इनडायरेक्ट टैक्स है। ये पेपर में पूछा जाएगा जीएसटी कैसा टैक्स रहेगा? इनडायरेक्ट टैक्स है रहेगा। एक सौ दोवां संविधान संशोधन दो हज़ार अठारह में हुआ। इसमें के लिए प्यारे बच्चों अनुसूचित जैसे है ना, पिछड़े वर्ग के लिए क्या किया गया? आयोग का गठन किया गया। पिछड़े वर्ग के लिए ना, इसमें पिछड़े वर्ग के लिए क्या बनाया गया था, एक आयोग बनाया गया। एक सौ तेरहवां तीनवां संविधान संशोधन 2019 में हुआ। इसमें ईडब्ल्यूएस के लिए भी क्या किया गया था, ईडब्ल्यू इकोनॉमिक जो वीकर सेक्शन है उनके लिए भी क्या किया गया था, आरक्षण की व्यवस्था की गई थी। ईडब्ल्यूएस के लिए आरक्षण ये पेपर में पूछा गया था, 10% उनको क्या दिया जाएगा, आरक्षण दिया जाएगा, उनको भी 10% आरक्षण दिया जाएगा। एक सौ चारवां संविधान संशोधन 2020 में हुआ था। इसमें ना जो प्यारे बच्चों 10 वर्ष है ना एससी और एसटी को जो आरक्षण था ना उसको क्या कर दिया गया, 10 साल के लिए या 2030 तक बढ़ा दिया गया। और ये पेपर में आएगा जो एंग्लो इंडियन था ना, एंग्लो इंडियन जो राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन मनोनीत करता था ना, उनको क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। ये संविधान संशोधन कर लोगे ना, कोई भी क्वेश्चन आपका संविधान संशोधन से गलत नहीं होगा। दोबारा रिवाइज करा देता हूँ। 1951 में कौन सा संविधान संशोधन हुआ था? 1951 में प्यारे बच्चों पहला संविधान संशोधन हुआ था और वो क्या था, भूमि सुधार से साथ नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। दूसरा संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में लोकसभा की सीटें 500 कर दी गई थी। सातवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो प्यारे बच्चों सातवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छप्पन में सातवां संविधान संशोधन हुआ था। चौदह राज्य छह यूटी का क्या मिला था हमें, वर्णन मिला था। उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था। सिंधी जोड़ी गई। उन्नीस सौ तिहत्तर में इकतीसवां संविधान संशोधन हुआ था। लोकसभा की सीट 525 से 45 कर दी गई। उन्नीस सौ पिचहत्तर में छत्तीसवां संविधान संशोधन हुआ था और छत्तीसवें संविधान संशोधन के तहत क्या किया गया था प्यारे बच्चों, सिक्किम को पूर्ण राज्य का क्या दिया गया था, दर्जा दिया गया था। फिर उसके बाद प्यारे बच्चों हमने पढ़ा बयालीसवां उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ। इसे लघु संविधान कहते हैं। इसमें कई चेंज हुए थे। विधानसभा का कार्यकाल पाँच से छह वर्ष, कोरम को समाप्त कर दिया गया। मौलिक जो कर्तव्य नहीं, मौलिक इसमें मौलिक अधिकार तो अमेरिका से थे, वो पहले इसमें मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। तो ये चीज़ें है ना याद कर लेना प्यारे बच्चों। इस आपातकाल के दौरान लगा उन्नीस सौ चौवालीस में, उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ तो मोरारजी देसाई की सरकार बनी, कोरम को दोबारा लागू कर दिया गया, संपत्ति का अधिकार कानूनी बना दिया गया। और बावनवा उन्नीस सौ पिचासी दल बदल पर रोक लगाता था। छप्पनवा उन्नीस सौ सतासी से गोवा को पूर्ण राज्य का क्या दिया था इसने, दर्जा दिया था। और उसके बाद इकसठवां उन्नीस सौ नवासी में मतदान की एज 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई। उनहत्तरवां उन्नीस सौ इक्यानवे में दिल्ली को एनसीआर का दर्जा दिया गया। और इकहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे में जिसमें नेपाली मणिपुरी कोंकणी जोड़ी गई। तिहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे लागू तिरानवे पंचायती राज, चौहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे और शहरी स्वशासन पंचायती राज उनतीस विषय शहरी स्वशासन के पास अठारह और चौरासीवां दो हजार एक में हुआ था। और इसमें कह दिया गया कि 2026 तक है ना ये सीटें हैं ना हमें बढ़ा नहीं सकते। छियासीवा 2002 में 6 से 14 वर्ष वाला जोड़ा गया, 0 से 6 वर्ष तक का वो।
नीति निर्देशक सिद्धांत 45 में भेज दिया गया, ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया। इक्यानवा कब हुआ था? 2003 में हुआ था। इसमें क्या किया गया? इक्यानवे में ना मतलब जो मंत्रिमंडल होगा लोकसभा या वो कितना होगा, केवल वो कहा गया प्यारे बच्चों पंद्रह परसेंट होगा। और बानवा दो हज़ार तीन में बोडो डोगरी मैथिली संताली जोड़ी गई। सोवा दो हज़ार पंद्रह में बांग्लादेश को भूमि हस्तांतरण से क्या था, संबंधित था। और फिर एक सौ एकवां दो हज़ार सोलह में जीएसटी से एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को लागू हुआ। और एक सौ दोवां कब हुआ था? दो हज़ार सत्रह अठारह में हुआ। पिछड़े वर्ग किसके लिए एक आयोग बना था। और आगे प्यारे एक सौ तीनवा दो हज़ार उन्नीस में ईडब्ल्यूएस को दस परसेंट आरक्षण, एक सौ चारवां दो हज़ार बीस तो एंग्लो इंडियन और एस सी एस टी के लिए आरक्षण। अगर प्यारे बच्चों ये इतने अनुच्छेद आपने याद कर लिए तो कोई आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। और कल प्यारे बच्चों और बढ़िया लेक्चर लेकर आऊँगा। वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माँ सरस्वती। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।